गुड डे एवरीवन, तो Rahul's Classes में आपका फिर से स्वागत है। तो इस वीडियो में हम लोग exercise 1b के Question नंबर 6 टू 10 को डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम पे इस चैनल को सर्च कीजिए, व्हाट्सएप पे मुझे आप मैसेज भी कर सकते हैं या फिर आप मुझे इंस्टा पे इस आईडी को सर्च करके फॉलो भी कर सकते हैं। और भी जानकारी के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, मैंने जितने वीडियो डाले हैं सभी का प्लेलिस्ट का लिंक मैंने वहां दे दिया है, आप वहां से चेक कर सकते हैं या फिर कमेंट बॉक्स में भी मैं इस एक्सरसाइज का प्लेलिस्ट का लिंक मैं दे दूंगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग Question नंबर 6 को देख रहे हैं। 6 सबसे पहले पढ़ते हैं, करना क्या उसके बाद हम लोग देखते हैं। ठीक है, चलिए इसमें करना क्या, देखिए find the HCF and LCM of, देखिए इसमें क्या करना है, जो हम लोग पहले Question नंबर 4 5 में किए हैं वही करना है। क्या फाइंड करना है, एचसीएफ एंड एलसीएम फाइंड करना है। किसका भाई, तो 404 एंड 96 का। उसके बाद क्या करना है, वेरीफाई that, जो हम लोग Question नंबर 4 में किए हैं डिट्टो वही करना है यहाँ पे। ठीक है, तो कुछ नहीं करेंगे, सबसे पहले 404 का प्राइम फैक्टराइजेशन से निकाल लेंगे, उसके बाद हम लोग 96 को प्राइम फैक्टराइजेशन करके निकाल लेंगे और जैसे हम लोग Question नंबर 4 में निकाल लेते हैं डिट्टो वैसे ही निकाल देते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे पहले 404 है तो इसको कुछ इस, इस टाइप का बॉक्स बनाकर इसका प्राइम फैक्टराइज कर लेते हैं। ठीक है, सबसे पहले यहाँ पे 404 बैठा लिए। ठीक है, अब हम लोग चेक करेंगे कि 2 के टेबल से 404 कटता है क्या, मतलब 2 से 404 कटता है क्या, तो यहाँ इवन है तो कटेगा ही, तो यहाँ 2 लिख दीजिए और यहाँ पे कितने टाइम्स में कटेगा, 202 टाइम्स में कट जाएगा। फिर से 202, लास्ट में 2 आ गया मतलब 2 से कटेगा, तो फिर से यहाँ पे 2 लिख दीजिए और कितने टाइम्स में कटेगा, 101 टाइम्स में कट जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पे देखिएगा कि 101 एक प्राइम नंबर है, क्या है, एक प्राइम नंबर है, तो प्राइम नंबर खुद से ही कटेगा। ठीक है, तो यहाँ पे 101 से ही खुद से काट देते हैं, जब लास्ट में 1 आ जाए तो यहाँ पे एंड कर देंगे हम लोग। ठीक है, अब हम लोग किसका निकालेंगे, 96 का, तो बड़े ही प्यार से 96 को यहाँ पे विराजमान कर लेते हैं। अब यहाँ पे लास्ट में इवन है तो हम लोग 2 से इजिली लगा सकते हैं, इसको काटिएगा तो 48 टाइम्स में कट जाएगा। ठीक है, 48 लास्ट में 8 है मतलब इवन, मतलब ये भी 2 से कट जाएगा, तो इसको भी काटिए तो कितने 24 टाइम्स में कट जाएगा, 24 भी 2 से कटता है तो 2 यहाँ लिखिए और 12 यहाँ पे लिख दीजिए, 12 टाइम्स में कटता है तो 12 भी 2 से कटता है तो यहाँ पे 2 लिखिए और यहाँ पे 6 लिख दीजिए। ठीक है, 6 भी 2 से कटता है तो यहाँ पे 2 और यहाँ पे 3 लिख दीजिए। ठीक है, 3 क्या है, प्राइम नंबर है तो खुद से ही कटेगा, तो यहाँ पे 3 लिख दीजिए और यहाँ पे 1 लिख दीजिए। जब 1 आ जाए तो इसको यहीं पे एंड कर देना है। ठीक है, चलिए अब हम लोग को क्या फाइंड करना है, एचसीएफ एंड एलसीएम। सबसे पहले एचसीएफ फाइंड कर लेते हैं। ठीक, सॉरी, सबसे पहले इसको मल्टीपल के फॉर्मेट में लिख लेते हैं। ठीक है, तो इसको कैसे लिखेंगे, 404 को 2 इंटू टू इंटू हंड्रेड इलेवन। ठीक है, तो वैसे लिख लिए। अगर इसको पावर के फॉर्मेट में लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, 2 2 टाइम्स आ रहा है मतलब 2 का स्क्वायर इंटू 100। ठीक है, अब इसको 96 को लिख लेते हैं।
तो 96 को लिखना चाहें तो कैसे लिख सकते हैं, two into two into two into two into two into three, तो बस यहाँ वैसे कर लेते हैं। पावर के फॉर्मेट में लिखना चाहें तो देखिए गिनिए टू कितने टाइम्स आ रहा है, one two three four five, मतलब टू का पावर फाइव इंटू थ्री, तो बड़े ही प्यार से ऐसे लिख लेते हैं, ठीक है। अब हम लोग एचसीएफ फाइंड कर रहे हैं। देखिए एचसीएफ के लिए मैंने क्या बताया, जो दिया गया रहेगा पावर के फॉर्मेट में, इसको नीचे बड़े ही प्यार से सबसे पहले उतार लीजिए एक दूसरे के, उसके बाद ही यहाँ पे आप अच्छे से कर सकिए, ठीक है। यहाँ पे ऐसे कर लिए। मैंने क्या बताया, एचसीएफ के लिए क्या चेक करेंगे, दोनों में कॉमन, यहाँ पे टू दोनों में कॉमन है। अब जब कॉमन मिल जाए तो जिसका पावर कम हो, जिसका पावर कम हो उसको लेते हैं। सबसे पहले टू कॉमन हो गया। अब इन दोनों में चेक कीजिए पावर किसका कम है, तो ये पावर में टू कम है, तो मतलब टू का स्क्वायर हम लोग इसमें ले लेंगे। इसके अलावा कोई नहीं कॉमन है इसलिए इतना ही छोड़ देंगे, ठीक है। टू का स्क्वायर आप लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, क्या होता है, फोर होता है, तो फोर लिख लेंगे, ठीक है। चलिए अब हम लोग एलसीएम निकालते हैं। तो एलसीएम के लिए मैंने क्या बताया था कि सबसे पहले कॉमन देखिए दोनों में, ठीक है, और कॉमन में जिसका पावर ज्यादा, यहाँ पे देखिए ये ये वाला पावर ज्यादा है फाइव, तो यहाँ पे सबसे पहले टू टू पावर फाइव कर लेते हैं, ठीक है। अब मैंने क्या बताया, आज कॉमन होने के बाद जो कॉमन नहीं है उसको भी लिखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे हंड्रेड वन कॉमन नहीं है तो इसको ऐसे लिख लेंगे, ठीक है। उसके बाद थ्री भी कॉमन नहीं है तो थ्री को भी लिख लेंगे। इसको टू का पावर फाइव कीजिएगा तो थर्टी टू आएगा, थर्टी टू आ जाएगा। टू का पावर फाइव कीजिएगा तो थर्टी टू आ जाएगा। और यहाँ पे हंड्रेड वन है और ये थ्री, इन तीनों को मल्टीप्लाई कर लीजिए, आपका ये आंसर आ जाएगा, ठीक है। अब क्या बोल रहा है, verify that HCF into LCM equal to product of two given number, जैसे Question नंबर फोर में था, तो बस वही करेंगे हम लोग। यहाँ पे सबसे पहले एचसीएफ और एलसीएम हम लोग निकाल चुके हैं, वेरिफिकेशन कर रहे हैं, क्या मेरे पास दिया गया है, HCF into LCM equal to product of given number. सबसे पहले एचसीएफ कितना है मेरे पास फोर, तो एचसीएफ की जगह फोर लिख लेंगे। एलसीएम की जगह नाइन सिक्स नाइन सिक्स आया तो वो लिख लेंगे। और प्रोडक्ट ऑफ गिवन नंबर्स, मेरे पास कौन कौन सा नंबर गिवन है, फोर हंड्रेड फोर और नाइन्टी सिक्स गिवन है, बस इसको ऐसे लिख देंगे और दोनों को मल्टीप्लाई करके देखिए दोनों सेम आएगा। इसका मतलब हम लोग कह सकते हैं कि ये वेरीफाइड हो गया, ठीक है। तो Question नंबर हम लोग सेवन की तरफ मूव कर रहे हैं। Question नंबर सेवन देख रहे हैं। सेवन में सबसे पहले Question पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम लोग बनाना स्टार्ट करते हैं। देखिए सबसे और याद रखिएगा सीबीएसई 2019 में आया हुआ Question है, ठीक है। चलिए क्या बोला जा रहा है, two positive integers A and B can be written as, मतलब मेरे पास दो पॉजिटिव नंबर है जिस ए और बी है, उसको कैसे लिखा गया, जैसे हम लोग प्राइम फैक्टराइजेशन में कैसे लिखते थे, मान लीजिए 404 था तो इसको कुछ कुछ टू का पावर समथिंग इंटू ऐसे करके लिखते थे, तो बस उसी के बारे में बोला जा रहा है कि ए ऐसे है और इसको ऐसे करके लिखा गया है प्राइम फैक्टराइजेशन के फॉर्मेट में।
ठीक है। और बी के बारे में क्या बोला है कि ये ऐसे दिया गया, तो फाइंड क्या करना है, एचसीएफ ऑफ ए बी, ये मेरा ए और बी जो है इसका एचसीएफ फाइंड करना है और एलसीएम ऑफ ए बी और ये एलसीएम भी फाइंड करना है। तो जैसे हम लोग करते आ रहे हैं वैसे ही करेंगे। सबसे पहले गिवन क्या है मेरे पास, ए इक्वल टू ये, तो सबसे पहले ए इक्वल टू हम लोग ऐसा लिख लेते हैं, ये गिवन है, ठीक है। बी कितना दिया गया मेरे पास, b equal to x y का क्यूब दिया गया, तो ऐसे लिख लिए। चलिए अब हम लोग को एचसीएफ फाइंड करना है, तो एचसीएफ के लिए मैंने क्या बताया था, सबसे पहला काम क्या करना है, प्राइम फैक्टराइजेशन के फॉर्मेट में ये पहले से दे दिया गया है, टू का, जैसे टू का पावर थ्री इंटू थ्री का पावर टू ऐसा करके था, बस वही चीज है, इसको एक्स और वाई के फॉर्मेट में कर दिया है और कुछ नहीं है, ठीक है। चलिए तो इसका एचसीएफ फाइंड करेंगे तो सबसे पहले क्या चेक करेंगे कि दोनों में कॉमन कौन कौन सा है। सबसे पहले यहाँ देखिए एक्स और एक्स दोनों में कॉमन है और वाई और वाई इसमें भी दो, दोनों में कॉमन है। एचसीएफ के लिए हम लोग क्या देखते हैं, किसका पावर कम है, किसका पावर कम है। यहाँ देखिए कुछ नहीं मतलब एक्स पे पावर कुछ नहीं मतलब वन और यहाँ पे थ्री। अब आप मुझे बताइए एक्स का पावर थ्री ज्यादा बड़ा है या वन, मतलब कम कौन सा है, ये वाला कम है, ये कुछ नहीं मतलब वन पावर है, मतलब इसको यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है, जिसका पावर कम उसको लिख लेंगे। अब यहाँ पे देखिए पावर टू कम थ्री कम है या टू कम है, तो यहाँ पे दोनों कॉमन है और यहाँ पे पावर टू जाहिर सी बात है कम है तो उसको लिख लेंगे, ठीक है। यही मेरा क्या हो गया, एचसीएफ हो गया। अब क्या करेंगे हम लोग को एलसीएम भी फाइंड करना है, तो एलसीएम के लिए भी मैंने रूल बताया है। क्या करते थे, सबसे पहले दोनों में कॉमन देखते थे, दोनों में कॉमन देख लिए, एक्स और वाई दोनों ही कॉमन है और कॉमन में जिसका पावर ज्यादा होता था उसको लेते थे। अब यहाँ पे थ्री पावर यहाँ पे ज्यादा है एक्स के लिए और वाई में भी ये थ्री पावर ज्यादा है, मतलब एक्स क्यूब, एक्स से एक्स क्यूब ले लेंगे और वाई से कौन सा ले लेंगे, वाई क्यूब ले लेंगे। तो यही हो गया मेरा एचसीएफ और एलसीएम, ठीक है। तो Question नंबर एट की तरफ हम लोग मूव करेंगे। Question नंबर एट देखना है, ठीक है। तो एट में क्या करना है, सबसे पहले Question पढ़ लेते हैं, उसके बाद क्या निकालना हम लोग देखते हैं और कैसे निकालेंगे। देखिए सबसे पहले मेरे पास क्या बोला गया है, the HCF of two number is 23, मतलब मेरे पास दो नंबर्स का एचसीएफ दे दिया गया है, ठीक है। और क्या बोला गया है, देयर एलसीएम इज, मतलब एचसीएफ और एलसीएम मेरे पास यहाँ पे दे दिया गया है, ठीक है। If one of the numbers is 161 और एक नंबर भी दे दिया गया है, तो क्या बोल रहा है, दूसरा जो नंबर होगा उसको फाइंड करना है। सबसे पहले मेरे पास जो गिवन नंबर है वो हम लोग लिख लेते हैं, ठीक है। मेरे पास गिवन क्या एचसीएफ दिया गया, कितना दिया गया 23, तो बड़े ही प्यार से एचसीएफ इक्वल टू 23 लिख लिए। उसके बाद एलसीएम दिया गया, कितना दिया गया 1449 दिया गया, तो बड़े ही प्यार से एलसीएम लिख लिए। और क्या बोल रहा है, one of the numbers is, मतलब एक कोई नंबर दे दिया गया उनमें से, तो वन ऑफ द नंबर इतना दे दिया गया, तो हम लोग को सेकेंड नंबर फाइंड करना है। तो कैसे फाइंड करेंगे, तो हम लोग एक रिलेशन पढ़े हैं, क्या पढ़े हैं हम लोग, क्या पढ़े, ये रिलेशन पढ़े हैं क्या, HCF into LCM equal to product of two given numbers. Product मतलब क्या, First number into second number, first number हम लोग को पता है, सेकेंड नंबर नहीं पता है। यहाँ पे इसमें सभी वैल्यूज को पुट करेंगे तो नहीं निकल जाएगा क्या? तो सब पुट करते हैं बारी बारी से। एचसीएफ कितना है मेरे पास? 23 है, तो यहाँ HCF equal to 23 put कर देंगे। एलसीएम मेरे पास 1449, तो एलसीएम के बदले 1449। एक नंबर मेरे पास ये है, दूसरा नंबर फाइंड करना है, ठीक है। एचसीएफ 23 इंटू का साइन इंटू दे देंगे, एलसीएम कितना है 1449, इक्वल का साइन इक्वल दे देंगे, product of two given numbers. मेरे पास एक नंबर दिया गया, एक फाइंड करना है, तो सबसे पहले 161 लिख लेंगे और दूसरे नंबर के बारे में हम लोग लिख लेंगे कि इसको फाइंड ही करना है, ठीक है। चलिए अब कुछ नहीं करेंगे, यहाँ पे मेरे पास क्या निकालना है, सेकेंड नंबर फाइंड करना है। इसको इधर ही रख रहे हैं, इस देखिएगा ध्यान से, इसको इधर ही रख रहे हैं और 161 को उधर फेंक रहे हैं। ये 161 मल्टीप्लाइड में है तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा क्या? ये 161, इसको क्या कर रहे हैं, सेकेंड नंबर को इधर ही रख रहे हैं और 161 को उधर फेंक रहे हैं, ये मल्टीप्लाई में है तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा क्या? तो बस वही हम लोग कर रहे हैं। यहाँ पे सेकेंड नंबर इधर ही है ऐसा मान लीजिए, और इक्वल का साइन दे देंगे, ये उधर ही है तो इसको ऐसे ही लिख लिए और 161 को डिवाइड कर दिए। क्यों? क्योंकि यहाँ पे ये मल्टीप्लाई में है, ठीक है। इसको कट कीजिएगा तो 23 के टेबल में ये 7 टाइम्स में कट जाएगा, ठीक है। और 7 से इसको कट कीजिएगा तो ये 2 0 और 7, 207 टाइम्स में कट जाएगा। मतलब क्या कि जो सेकेंड नंबर है 207 कट जाएगा। बहुत सारे बच्चे ऐसा करेंगे कि 1449 जो दिया गया है उसको 7 से कटना काटना है तो क्या करेंगे, सेवन टू जा फोर्टीन और सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन कर देंगे, लेकिन ये रूल गलत है, ठीक है। बचपन क्लास में आप लोग ने पढ़ा होगा कि एक जीरो, बीच में जीरो आएगा, इस पे आप लोग थोड़ा मेहनत कर लीजिएगा, ठीक है। चलिए तो मेरा सेकेंड नंबर कितना आ गया, 207 आ गया। हम लोग Question नंबर 9 की तरफ मूव कर रहे हैं। Question नंबर 9 देख रहे हैं, 9 भी डिटो 8 के जैसा है, ठीक है। इसमें भी क्या दिया गया मेरे पास, एचसीएफ दिया गया है, एचसीएफ दे दिया गया है, और मेरे पास क्या दिया गया है, एलसीएम दे दिया गया है, ठीक है। और एक नंबर भी दे दिया गया तो दूसरा नंबर फाइंड करना है, डिटो 8 के जैसा, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग गिवन टर्म्स को लिख लेते हैं। एचसीएफ मेरे पास दिया गया है, कितना दिया गया है, वन, वन फोर फाइव दिया गया है। एलसीएम कितना दिया गया मेरे पास, 2170 दिया गया है, ठीक है। तो बड़े ही प्यार से एलसीएम लिख लेंगे। वन ऑफ द नंबर, एक नंबर भी दे दिया गया, मान लेते हैं फर्स्ट नंबर मेरे पास दे दिया गया है, तो हम लोग को क्या फाइंड करना है, सेकेंड नंबर फाइंड करना है। रिलेशन हम लोग पढ़े हैं, क्या होता है, HCF into LCM equal to product of two given numbers, ठीक है। ये पढ़े हैं तो एलसीएम के जगह पुट कर देंगे, एचसीएफ के जगह एचसीएफ का वैल्यू, एलसीएम का वैल्यू और फर्स्ट नंबर और ये पुट कर देंगे, आंसर आ जाएगा, ठीक है। एचसीएफ कितना था मेरे पास, 145, तो यहाँ पे 145 पुट कर दिए, मल्टीप्लाई का साइन है, मल्टीप्लाई दे देंगे। एलसीएम कितना है मेरे पास, 2175, तो ये पुट कर देंगे, इक्वल का साइन दे देंगे, product of two given number, मतलब first number into second number. First number मेरे पास कितना दिया गया, 725, तो 725 लिख लेंगे, और सेकेंड नंबर हम लोग को फाइंड करना है, ठीक है। इसमें भी कुछ नहीं करेंगे, सेकेंड नंबर को इधर ही रख रहे हैं फर्स्ट नंबर को क्या कर रहे हैं, उधर फेंक रहे हैं, ठीक है। ये मल्टीप्लाइड में है, याद रखिएगा कभी भी ऐसा आ जाए, एक चीज याद रखिएगा यहाँ पे मल्टीप्लाई आए तो सबसे पहले मल्टीप्लाई नहीं करना आप लोग को। अगर डिवाइड हो तो डिवाइड कर दीजिए, लेकिन मल्टीप्लाई नहीं कीजिए। मल्टीप्लाई करने से आपका मैथ का कैलकुलेशन थोड़ा टफ हो जाएगा, डिवाइड करने से आसान हो जाएगा, ठीक है। तो क्या कर रहे हैं, सेकंड नंबर को इधर ही रख रहे हैं, इसको उधर कर रहे हैं, ये मल्टीप्लाई में तो उधर जाके डिवाइड में हो जाएगा, कुछ ऐसा, ठीक है। One four five into two one seven five ऐसे कर दिए, और ये मल्टीप्लाई में था तो नीचे आके डिवाइड, और यही करते आप सबसे पहले इसको मल्टीप्लाई कर देते हैं, उसके बाद इससे डिवाइड कर दे तो थोड़ा लेंदी हो जाता, ठीक है, ऐसा हो जाता। तो अब यहाँ पे देखिए तो ये 145 से ये मेरा 5 टाइम्स में कट जाएगा, चेक कर लीजिएगा, 145 से ये 5 टाइम्स में कट जाएगा। अगर ऐसा कट कट करने नहीं आता तो आप 5 5 से भी कट कर सकते हैं। सबसे पहले 5 से इसको काट लीजिए, 5 से इसको काट लीजिए, पूरा कट के 5 ही आ जाएगा, ठीक है। अब 5 से इसको काटेंगे तो ये मेरा कितना आ जाएगा, 4 टाइम्स में 20, और ये उधर चला जाएगा तो 3 टाइम में कितना आ जाएगा, 15, और यहाँ 2 बच जाएगा, उधर टू चला जाए ट्वेंटी फाइव हो जाएगा, ये फाइव हो जाएगा, ठीक है। सिंपल मैथ है, आप लोग यहाँ पे डिवाइड कर सकते हैं 5 को, ऐसे करके देख लीजिए, ऐसे अगर ये सब समझ में नहीं आता तो ऐसे करके देख लीजिए, सेम यही आएगा, फोर थर्टी फाइव आएगा, ठीक है। तो मेरा अदर नंबर कितना आ गया, फोर थर्टी फाइव आ गया। Question नंबर टेन की तरफ अब हम लोग मूव करेंगे। Question नंबर टेन देख रहे हैं, ठीक है, टेन भी डिट्टो उसी टाइप का जैसा भी हम लोग बनाते आ रहे हैं, ठीक है। देखिए टेन में क्या बोल रहा है मेरे पास कि दो नंबर का एचसीएफ, मतलब क्या दो नंबर्स मेरे पास ए और बी है, मेरे पास टू नंबर्स है, ए फर्स्ट ए है और सेकंड बी है, ठीक है। और, और उसका एचसीएफ कितना दिया गया है, फाइव दिया गया है, और एलसीएम के बारे में बोला गया है टू हंड्रेड है। तो हम लोग को क्या फाइंड करना है, ये जो टू नंबर्स है इनका प्रोडक्ट जो ए बी होगा उसी को फाइंड करना है। कुछ नहीं है, आसान सा है, चलिए फाइंड करते हैं। सबसे पहले मेरे पास क्या करना है, गिवन क्या है वो लिखना है, ठीक है। गिवन क्या है मेरे पास, HCF of A B, A and B, मतलब एचसीएफ इन ए और बी का गिवन कितना है, फाइव है, तो उसको यहाँ पे लिख लेंगे, ठीक है। एलसीएम भी दिया गया है तो एलसीएम के बारे में भी लिख लेंगे, कितना दिया गया है तो टू हंड्रेड, तो यहाँ पे टू हंड्रेड लिखनी है, ठीक है। हम लोग को क्या करना है, इसका प्रोडक्ट फाइंड करना है, ए और बी फाइंड करना है, ठीक है, ये फाइंड करना है। हम लोग एक रिलेशन पढ़ते आ रहे हैं, क्या पढ़े हैं, HCF into LCM equal to product of two given number, यही फाइंड करना है मेरे पास, direct product of two given number यही फाइंड करना है, ठीक है। एचसीएफ कितना दिया गया मेरे पास, फाइव दिया गया, तो फाइव लिख लेंगे, मल्टीप्लाई का साइन है, मल्टीप्लाई दे दीजिए। एलसीएम कितना दिया गया मेरे पास, टू हंड्रेड, तो यहाँ पे बड़े ही प्यार से टू हंड्रेड दे देंगे, इक्वल का साइन दीजिएगा, product of two given number, given numbers क्या है, ए बी, तो इसका प्रोडक्ट करेंगे तो क्या हो जाएगा, ए बी, और यही हम लोग को फाइंड भी करना है। ऐसा करेंगे, कुछ नहीं कीजिएगा, इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए, ये product of two given numbers आ गया।
200 को 5 से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो 1000 आ जाएगा क्या, और यही मेरा आंसर भी है, ठीक है, यही मेरा क्या है, आंसर भी है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। देखने के लिए बहुत धन्यवाद। मुझसे जुड़ना, जुड़ने के लिए आप मेरे चे-, टेलीग्राम चैनल पे फॉलो कर सकते हैं, इसको सर्च कर सकते हैं, व्हाट्सएप पे मैसेज भी कर सकते हैं, या फिर आप मुझे टे-, इंस्टा पे इस आईडी पे सर्च करके फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। और भी वीडियोज के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, मैंने लिंक दे दिया है, कमेंट बॉक्स में भी मैं इसका लिंक दे दूंगा। Thanks friends, have a nice day, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।